अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं INN News showbiz stories के साथ। मैं हूं आपकी होस्ट ज़ोबिया रियासत अली। नाज़रीन, आजकल चल रहा है शादियों का सीज़न, चाहे वो पाकिस्तानी क्रिकेटर्स हों या पाकिस्तानी अदाकार आएँ, बहुत से लोगों की शादियां हो रही हैं और इन शादियों पर बहुत से लोग इस्लामी तौर तरीक़ों को ज़्यादा तरजीह दे रहे हैं और कुछ लोग ईस्टर्न तौर तरीक़ों को ज़्यादा तरजीह दे रहे हैं। जी हाँ नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं ushna shah की, जिनकी इंगेजमेंट एक अरसा पहले गोल्फर हमज़ा अमीन के साथ हुई और कुछ दिन पहले उनका निकाह भी हो चुका था, लेकिन निकाह पर पहने जाने वाले जोड़े पर उनको बहुत सी तनकीदों का सामना करना पड़ा। कुछ लोगों का ये कहना था कि क्या ये पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर सकती हैं या क्या इन्हें पाकिस्तान में पैदा होना चाहिए था या इन्हें किसी मुस्लिम फैमिली में पैदा होना चाहिए था। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, इनको किसी ईसाई, हिंदुस्तानी या अंग्रेज़ फैमिली में पैदा होना चाहिए था ताकि ये अपनी ऐसी ड्रेसिंग वहाँ पर रहकर उनके साथ करती, ना कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में आकर इस तरह की ड्रेसिंग करती। कुछ लोगों ने ये बोला कि क्या ये हमारे बच्चों के लिए रोल मॉडल हैं, क्या हमारे बच्चे इनसे सीखेंगे जिन्हें ड्रेसिंग करने की सेंस नहीं है, जिन्हें ये नहीं पता कि हमारा इस्लाम किस बात की इजाज़त देता है और किस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। क्या ये ऐसा रक्स करके हमारे बच्चों को मदऊ करना चाहती हैं कि वो भी कल को इसी तरह करें? क्यों? क्योंकि हमारे बच्चे इन्हीं को देख के सीखते हैं, इन्हीं के ड्रामे और इन्हीं की चीज़ें देखकर वो बहुत कुछ सीखते हैं। और वहीं पर हमारे बच्चे ये ज़िद भी करते हैं कि जो ड्रेसिंग सेंस इनकी है वैसी ही ड्रेसिंग हम भी करें। क्यों? क्योंकि जो ये ड्रेस पहनते हैं, जो ये करते हैं, वो फैशन बन जाता है और आजकल के बच्चे उसी चीज़ पर बज़िद हो जाते हैं। तो मेरे ख्याल से कि ये हमारे बच्चों के लिए रोल मॉडल नहीं है। लेकिन ushna shah ने तनकीद करने वालों को आड़े हाथों ले लिया। उन्होंने अपने Instagram पर एक स्टोरी पोस्ट की और उस स्टोरी में उन लोगों को मेंशन किया जिन्होंने उन पर तनकीद की, जिनकी वजह से उनको तनकीद का सामना करना पड़ा कि भाई मैं पाकिस्तानी हूँ, मेरी ज्वेलरी भी पाकिस्तानी है, लेकिन मेरा दिल आधा ईस्टर्न है, इसलिए मेरी मर्ज़ी कि मैं अपने निकाह पर जैसा भी जोड़ा पहनती और जैसा भी रक्स करती, आपको कोई हक नहीं बनता कि आप मुझ पर तनकीद करें, क्योंकि ना तो आप शादी पर मदऊ थे और ना ही आपने मेरे ड्रेस और ज्वेलरी की पेमेंट पे की है, इसलिए आपको कोई हक नहीं बनता कि आप मुझ पर ऐसी तनकीदें करें। इसी तरह कुछ लोगों ने इन तनकीद करने वालों को ये भी जवाब दिया कि भाई पाकिस्तान में हर निचली ज़ात और ऊपर वाले तबके तक, चाहे वो मौलवी हो, चाहे वो सियासतदान हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो अमीर हो, हर बंदा ही करप्ट है। लेकिन क्या इन मौलवी हज़रात को अपने गिरेबान में झांकना नहीं चाहिए? क्या इन्हें ये नहीं देखना चाहिए कि ये ख़ुद क्या कर रहे हैं, बजाय ये कि ये किसी की वीडियो को पोस्ट करके हैशटैग लगा के उनको मेंशन करें कि भाई ये इंसान ये कर रहा है।
पहले आपको ये चाहिए कि आप अपने गिरेबान में झांक के देखें। वहीं पर उन्होंने ये रिप्लाई किया कि भाई हमने अपने गिरेबान में झांक कर देखा है। ये तस्वीर मेंशन करने वाले को किसी ने ये भी बोला कि भाई आप कौन होते हैं कि आप किसी की तस्वीर को मेंशन करें और हैशटैग लगाकर उसको अपलोड करें, क्या ये मुनाफ़क़त नहीं है? सरासर मुनाफ़क़त है। लेकिन उन मौलवी हज़रात ने उनको ये भी जवाब दिया कि मैंने किसी की वीडियो नहीं लगाई, बल्कि सिर्फ उस वीडियो की पिक्चर लगाई है ताकि लोगों को पता चले कि मैं सबूत के साथ बात कर रहा हूँ। क्या ये चीज़ अच्छी है जो ये हमारे बच्चों को सिखा रहे हैं? अगर आप लोगों को ये चीज़ अच्छी है तो आप लोग इस पर अमल करें, लेकिन पाकिस्तान के अवाम को ये चीज़ मुनासिब नहीं लगती। नाज़रीन, इसी तरह की खबरें लाते रहेंगे आपके लिए, हमारे साथ रहिएगा INN News के साथ। मैं हूँ आपकी होस्ट ज़ोबिया रियासत अली। अल्लाह हाफिज़।